Hello my dear friends and scholars, welcome back to all of you once again to your own channel Aanand Law Academy. Friends, आज हम लोग एक इंटरनेशनल लेवल की न्यूज़ कवर करने वाले हैं जो कि आपको आज के टाइम में बहुत जानना ज़रूरी है, and that news is humanitarian corridors. जी हाँ, ये रिसेंटली Russia और यूक्रेन के war से संबंधित न्यूज़ बाहर हैं, इसके बारे में जानेंगे। पर शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जो हमारी एकेडमी है Aanand The Law Academy, ये आपको कई तरीके के law कोर्सेज जैसे कि आपका ugc net jrf law subject से पीसीएस जे की तैयारी और साथ ही साथ एपीओ एग्जाम्स की भी तैयारी कराती है। बीच-बीच में अगर कोई छोटे-मोटे फॉर्म्स हो जाते हैं, जैसे सेबी ऑफिसर का फॉर्म आ गया या कोई आपका डिपार्टमेंटल एग्जाम है, अभी दिल्ली से काफ़ी लोग जुड़े जिनका डिपार्टमेंटल सीबीआई में एग्जाम चल रहा था, उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस भी किया, रिजल्ट अवेटेड है उन लोग का, ठीक है, या आ भी गया होगा, मेरे बारे में अभी सूचना नहीं मिल पाई है हमको। तो इस तरीके के एग्जाम्स के लिए भी आप हमारी एकेडमी को ज्वाइन कर सकते हैं। अब आइए शुरू करते हैं जो हमारा मेन टॉपिक है, Humanitarian Corridors. सबसे पहले जानिए कि अबाउट सेक्शन में ये ह्यूमैनिटेरियन Corridors जो हैं ये होते क्या हैं। Humanitarian corridors are demilitarised zones. Demilitarised zone का मतलब क्या है? ऐसे जोन्स जहां पर मिलिट्री नहीं होगी। जनरली ये जो Humanitarian Corridors हैं इनकी बात हम उस टाइम में कर रहे हैं जब आपका क्या चल रहा हो, war की सिचुएशन चल रही हो, मतलब दो कंट्रीज आपस में armed conflict में हो, ठीक है, जहां पर बंदूकें तो मिसाइलें दागी जा रही हैं, वहां पर हम इसकी बात कर रहे हैं। होगा क्या ऐसे में कि जो कॉरिडोर्स हैं ये सेटअप किए जाते हैं टेम्प्रेरी सीज फायर से, कि भाई यहाँ कुछ देर के लिए सीज फायर रोक दिया जाए। Use of corridors third point में आप देखेंगे तो इनका इस्तेमाल किया जाता है सिविलियंस को एवैक्यूएट करने के लिए, उनको food, medical aids and other necessary सामान पहुंचाने के लिए, जो कि जब वार चल रहा होता है या कोई एरिया सीज कर लिया जाता है, पुराने युद्धों में आप देखते होंगे किलाबंदी कर दी जाती थी, ऐसे में क्योंकि वो अपनी मेन चेन सप्लाई से टूट जाते हैं और वहाँ पर सिविलियंस को लॉस हो रहा होता है, इस वजह से हमने इस कॉरिडोर नामक चीज़ की क्या किया है, उत्पत्ति किया है और इसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। These corridors are extremely important because usually during war people are cut off from the food supplies, electricity and war. मैंने आपको पहले ही बताया। तो ये अब आप समझिए रिसेंट इशू, इसको क्यों हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, किस पॉइंट से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रिसेंटली जो आपका Russia और यूक्रेन के बीच में war चल रहा था, इसमें एक मैरिपुल एंड वोलोनोवाका एक ऐसी जगह है जहां से सिविलियंस को एवैक्यूएट करना था थ्रू these corridors. However जो मैरिपुल नामक सिटी है वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन ने इस एवैक्यूएशन को सिक्योरिटी रीजंस का हवाला देते हुए रोक दिया और कहा कि Russia क्योंकि कंटिन्यूड बॉम्बिंग कर रहा है इस वजह से यह एवैक्यूएशन पॉसिबल नहीं है। ये जो आप बात कर रहे हैं sir humanitarian grounds, humanitarian corridors की, ये इस टाइम मैरीपुल से इवैक्यूएट के लिए प्रॉपर नहीं है। ये बात समझ में आई। फिर आप देखिए, हमने आपको ये बता दिया, हालांकि Russia ने इस एलिगेशंस को डिनाई किया और कहा कि नेगोशिएशंस हम यूक्रेन से करेंगे, बट वो सक्सेसफुल कोई बात करना नहीं चाहता, इस वजह से हम कर नहीं पा रहे हैं। अब आप समझिए ये क्यों इंपॉर्टेंट है। Parties to the conflict determined who will get access to the corridors. पहली बात तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि भाई इवैक्यूएशन करेंगे, सिविलियंस को लॉस नहीं होगा, लेकिन अब उसके अंदर जाएगा कौन? अगर कोई एक पार्टी का बंदा जाता है, मान लीजिए ये russia ukraine में से Russia का कोई व्यक्ति अंदर जा रहा है, तो आप उस पर एलिगेशन लगाएंगे कि सर ये तो आ, कानूनों का उल्लंघन है, आप मिलिट्री वाले भी हो सकते हैं, आप रॉ के एजेंट, आप उनके क्या कहते हैं इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के हो सकते हैं, या फिर किसी भी इंटेलिजेंस ब्यूरो के आदमी हो सकते हैं आप उनके, तो ये एलिगेशंस क्यों लगे? इसलिए यहाँ पर पार्टीज डिटरमाइन करती हैं कि कौन उस कॉरिडोर से होकर के गुजरेगा। जनरली जो ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन, जैसे आपने काफ़ी नाम सुना होगा red cross का, तो ये red cross जैसे लोगों को वहाँ पर एक्टिविटी करने के लिए अलाउ कर सकते हैं। दूसरा, ये जो पार्टीज होंगी जिनके बीच में वॉर चल रहा होगा, ये नेगोशिएशन से कितना ड्यूरेशन के लिए स्टे होगा, क्या ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल किया जाएगा, यही डिसाइड करेंगे। हालांकि कभी-कभी केसेस में क्या होता है, जो आपके कंट्रीज़ होते हैं या जो दोनों पार्टीज़ होती हैं जो वॉर में लिप्त होती हैं, they are in the more aggressive, या तो एक बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होगा, दूसरा डाउन होगा, एक ह्यूमैनिटेरियन को ज़्यादा सपोर्ट कर रहा होगा, एक कम कर रहा होगा, ठीक है, ये रहता है। जब भी आप लड़ाई देखोगे, एक शांति का दूत बनेगा थोड़ा सा और एक अहिंसा का दूत बनेगा थोड़ा सा, दोनों इक्विलेट पे नहीं लड़ेंगे कभी। तो ऐसे में क्या होगा, जो व्यक्ति या जो पार्टी ज़्यादा ह्यूमैनिटेरियन को सपोर्ट कर रही होती है वो इन कॉरिडोर्स का इस्तेमाल करती है अपने सिविलियंस को बाहर निकालने के लिए और वो प्रॉपरली ह्यूमैनिटेरियन को बचाती है। अब्यूज़ ऑफ, अब भाई कुछ एलिगेशंस भी हैं इस पर कि ऐसे तो ये काम नहीं चल पाएगा, आपने कॉरिडोर बना दिया, उससे अपने मिलिट्री भेज दिया तो, है ना, तो रिस्क ऑफ मिलिट्री और पॉलिटिकल अब्यूज़, भाई इनका पॉलिटिकल अब्यूज़ भी हो सकता है, मिलिट्री अब्यूज़ भी हो सकता है, वेपन्स इन, इनसे स्मगल किए जाते हैं। तो ये इसके कुछ ड्रॉबैक्स हैं जिन पर हम चर्चाएं करते रहेंगे। तो इस प्रकार से आपने बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ आज समझी, humanitarian corridors under the ceasefire या फिर armed conflict के दौरान सिविलियंस को निकालने के लिए ऐसी व्यवस्थाएं हम अमूमन करते हैं। Thanks for watching and keep like, keep subscribe. भाई शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइबर बढ़वाओ, तो अच्छी अच्छी चीज़ें इस पे इनिशिएट करें, ठीक है। एग्जाम्स के लिए जो ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है, वो लेकर के आए। काफ़ी लोग बेनिफिट उठा रहे हैं पेड कोर्सेज में, आप लोग रह जाएंगे। चलिए बढ़ाइए बढ़ाइए।